जहीरुद्दीन मोहम्मद उर्फ़ बाबर मुगल साम्राज्य के संस्थापक और प्रथम शासक थे। इनका जन्म मध्य एशिया के वर्तमान उज्बेकिस्तान में हुआ था। यह तैमूर और चंगेज़ खान का वंशज था। मुबियान नामक पद्यशैली का जन्मदाता बाबर को ही माना जाता है। 1504 ईस्वी में काबुल और 1507 ईस्वी में कंधार को जीता और बादशाह की उपाधि धारण की। 1519 से 1526 ईस्वी तक भारत पर इसने पाँच बार आक्रमण किया। 1526 में इन्होंने पानीपत के मैदान में दिल्ली सल्तनत के अंतिम सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराकर मुगल साम्राज्य की नींव रखी। बाबर ने 1527 में खानवा, 1528 में चंदेरी और 1529 में घग्गर जीतकर अपने राज्य को सुरक्षित किया। 1530 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। बाबर का जन्म फरगना वादी के अंदीजान नामक शहर में हुआ था, जो अब उज़्बेकिस्तान में है। उसके पिता शेख मिर्ज़ा, जो फरगना घाटी के शासक थे, और उनकी माता कुतलुग निगार खानम थी। हालाँकि बाबर का मूल मंगोलिया के बरलास कबीले से संबंधित था, पर उस कबीले के लोगों पर फारसी तथा तुर्क जनजीवन का बहुत असर रहा। वे इस्लाम में परिवर्तित हुए और उन्होंने तुर्किस्तान को अपना वास स्थान बनाया। बाबर की मातृभाषा चगताई भाषा थी, पर फारसी, जो उस समय उस स्थान की आम बोलचाल की भाषा थी, बाबर उसमें प्रवीण था। उसने चगताई में बाबरनामा के नाम से अपनी जीवनी लिखी। मंगोल जाति, जिसका होने के बावजूद उसकी जनता और अनुचर तुर्क तथा फारसी लोग थे। कहा जाता है कि बाबर बहुत ही तगड़ा और शक्तिशाली था। ऐसा भी कहा जाता है कि केवल व्यायाम के लिए वो दो लोगों को अपने कंधों पर लादकर उन्नयन ढाल पर दौड़ लेता था। लोक कथाओं के अनुसार बाबर अपने राह में आने वाली सभी नदियों को तैरकर पार करता था। उसने गंगा को दो बार तैरकर पार किया। बाबर का सैन्य जीवन। सन चौदह सौ चौरानवे में 12 वर्ष की आयु में ही उसे फरगना घाटी के शासक का पद सौंपा गया। उसके चाचाओं ने इस स्थिति का फ़ायदा उठाया और बाबर को गद्दी से हटा दिया। कई सालों तक उसने निर्वासन में जीवन बिताया, जब उसके साथ कुछ किसान और उसके संबंधी ही थे। चौदह सौ छियानवे में उसने उज्बेकिस्तान शहर समरकंद पर आक्रमण किया और सात महीनों के बाद उसे जीत भी लिया। इसी बीच जब वह समरकंद पर आक्रमण कर रहा था, तब उसके एक सैनिक सरगना ने फरगना पर अपना आधिपत्य जमा लिया। जब बाबर इस पर वापस अधिकार करके फरगना आ रहा था तो उसकी सेना ने समरकंद में उसका साथ छोड़ दिया, जिसके फलस्वरूप समरकंद और फरगना दोनों उसके हाथों से चले गए। सन 1501 में उसने समरकंद पर फिर से अधिकार कर लिया, पर जल्दी ही उसे उज्बेक खान मोहम्मद शैबानी ने हरा दिया और इस तरह समरकंद, जो उसके जीवन की एक बड़ी ख्वाहिश थी, उसके हाथों से फिर वापस निकल गया।
फरगना से अपने चंद वफादार सैनिकों के साथ भागने के बाद अगले तीन सालों तक उसने अपनी सेना बनाने पर ध्यान दिया। इस क्रम में उसने बड़ी मात्रा में बदख्शान प्रांत के ताजिकों को अपनी सेना में भर्ती किया। सन 1504 में हिंदुकुश की बर्फीली चोटियों को पार करके उसने काबुल पर अपना नियंत्रण स्थापित किया। नए साम्राज्य के मिलने से उसने अपनी किस्मत के सितारे खुलने के सपने देखे। कुछ दिनों के बाद उसने हैरात के एक तैमूर वंशी हुसैन बैकरह, जो कि उसका दूर का रिश्तेदार भी था, उसके साथ मोहम्मद शायबानी के विरुद्ध सहयोग की संधि की। पर 1506 में हुसैन की मृत्यु के कारण ऐसा नहीं हो पाया और उसने हैरात पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। पर दो महीनों के भीतर ही साधनों के अभाव में उसे हैरात छोड़ना पड़ा। काबुल लौटने के दो साल के भीतर ही एक और सरगना ने उसके खिलाफ विद्रोह किया और उसे काबुल से भागना पड़ा। जल्द ही उसने काबुल पर अपना पुनः नियंत्रण स्थापित किया। इधर सन 1510 में फारस के शाह इस्माइल प्रथम, जो सफ़ीवी वंश का शासक था, उसने मोहम्मद शायबानी को हराकर उसकी हत्या कर डाली। इस स्थिति को देखकर बाबर ने हैरात पर पुनः नियंत्रण स्थापित किया। इसके बाद उसने शाह इस्माइल प्रथम के साथ मध्य एशिया पर मिलकर आधिपत्य जमाने के लिए एक समझौता किया। शाह इस्माइल की मदद के बदले में उसने साफवियों की श्रेष्ठता स्वीकार की और खुद और अपने अनुयायियों को साफवियों की प्रभुता के अधीन समझा। इसके उत्तर में शाह इस्माइल ने बाबर को उसकी बहन खानज़ादा से मिलाया, जिसे शायबानी, जिसे शाह इस्माइल ने हार ही में हराकर मार डाला था, उसने कैद में रखा हुआ था और उससे विवाह करने की बलात् कोशिश कर रहा था। शाह ने बाबर को ऐशो आराम और सैन्य हितों के लिए पूरी सहायता दी, जिसका जवाब बाबर ने अपने को शिया परंपरा में ढाल कर दिया। उसने शिया मुसलमानों के अनुरूप वस्त्र पहनना आरंभ कर दिया। शाह की मदद से बाबर ने बुखारा पर चढ़ाई की। वहाँ पर बाबर एक तैमूर वंशी होने के कारण लोगों की नज़र में उज़्बेकों से मुक्तिदाता के रूप में देखा गया और गांव के गांव उसको बधाई देने के लिए खाली हो गए। इसके बाद फारस के शाह की मदद को अनावश्यक समझकर उसने शाह की सहायता लेनी बंद कर दी। अक्टूबर 1511 में उसने समरकंद पर चढ़ाई की और एक बार फिर उसे अपने अधीन कर लिया। वहाँ भी उसका स्वागत हुआ और एक बार फिर गांव के गांव उसको बधाई देने के लिए खाली हो गए। वहाँ सुन्नी मुसलमानों के बीच वह शिया वस्त्रों में एकदम अलग लग रहा था। हालांकि उसका सिया हुलिया सिर्फ शाह इस्माइल के प्रति साम्यता को दर्शाने के लिए उसने अपना शिया स्वरूप बनाए रखा।
अंतिम दिन। कहा जाता है कि अपने पुत्र हुमायूं के बीमार पड़ने पर उसने अल्लाह से हुमायूं को स्वस्थ करने और उसकी बीमारी खुद को दिए जाने की प्रार्थना की थी। इसके बाद बाबर का स्वास्थ्य बिगड़ गया और अंततः वो 1530 में 48 वर्ष की उम्र में मर गया। उसकी इच्छा थी कि उसे काबुल में दफनाया जाए, पर पहले उसे आगरा में दफनाया गया। लगभग नौ वर्षों के बाद हुमायूं ने उसकी इच्छा पूरी की और उसे राजाराम घाट में दफना दिया।